अक्सर जो हमें स्टिल फोटोग्राफी के लिए अलग कैमरा और वीडियोग्राफी के लिए अलग कैमरा जो बाय करना पड़ता है, जो कि बिगिनर्स के लिए मुश्किल हो जाता है, उनके बजट से बिल्कुल जो है वो आउट हो जाता है। तो निकॉन का कहना है कि हमने निकॉन Z50 को इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि ये फुल लो बजट में फुल हाई क्वालिटी का रिजल्ट देगा बिगिनर्स को, फोटोग्राफी में भी और वीडियोग्राफी में भी। तो चलिए हम भी इस कैमरे के हर फीचर का जो है वो टेस्ट करके देखते हैं रियल लाइफ में। यहाँ पर जब हम इस कैमरे का टेस्ट करेंगे इंडोर में, आउटडोर में, सनलाइट में, लो लाइट में, नाइट में और जो है वेडिंग शूट में इस कैमरे का टेस्ट करेंगे। आज की वीडियो के जो हमारे चार स्टेप हैं। पहले स्टेप में आपको इस कैमरे की बेस्ट कैमरा सेटिंग बताऊंगा, दूसरे स्टेप में आपको इसका फोटोग्राफी टेस्ट करके दिखाऊंगा, तीसरे नंबर पर आपको इस कैमरे के की फीचर बताऊंगा, चौथे नंबर पर आपको न्यू एंड यूज में प्राइस बताऊंगा। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चलिए पहले नंबर पर जब हम बात कर लेते हैं इस कैमरे की बेस्ट सेटिंग की, तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले यहाँ से आपने कैमरे को ऑन करना है, यहाँ से आपने इसको फोटोग्राफी मोड में डालना है इससे, ठीक है। यहाँ से ये देखिए फोटोग्राफी मोड में आ चुका है, यहाँ से आपने इसे मैनुअल पे डाल देना है। यहाँ पर आपको शटर स्पीड, आईएसओ, अपर्चर जो है वो आपने टच स्क्रीन से सेट कर लेना है अपनी सिचुएशन के हिसाब से, जिस तरीके की सिचुएशन पे आप जो है शूट कर रहे हैं। तो यहाँ पर आई का बटन दबाकर जो इसकी सारी ज़रूरी सेटिंग जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। यहाँ पर जो आपने पोर्ट्रेट रखना है, सेट पिक्चर कंट्रोल को, अगर आप जो है वेडिंग शूट कर रहे हैं या इंडोर में शूट कर रहे हैं, अगर आप आउटडोर शूट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आप जो है स्टैंडर्ड को भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो पिक्चर क्वालिटी है वो आपने फाइन के ऊपर रखनी है हमेशा। इसके अलावा जो आपने यहाँ पर रिलीज मोड जो है वो सिंगल के ऊपर रखना है। अगर आप जो कोई मोशन में ऑब्जेक्ट जो है वो शूट कर रहे हैं फिर आपने जो है इसको एल पे या एच पे ऊपर जो है वो शूट करना है। इसके अलावा जो आपने ए एफ एरिया जो है वो आपने जो है हमेशा से वाइड एस के ऊपर रखना है। इससे यह है कि आपका फोकस पॉइंट जो है वो काफ़ी बड़ा आएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, वाइड के ऊपर आप रखेंगे तो फोकस पॉइंट जो है वो काफ़ी बड़ा आएगा। यहाँ पर ये देखें, ये फोकस पॉइंट काफ़ी बड़ा हो गया है। अगर आप जैसे आई के आई दबाकर जो है इसको छोटा करना चाहते हैं, छोटा फोकस पॉइंट रखना चाहते हैं तो आप सिंगल के ऊपर रखेंगे, सिंगल से आपको ये जो फोकस पॉइंट ये देखें इतना मिलेगा। इसके अलावा अगर आप और भी छोटा रखना चाहते हैं, आई के ऊपर फोकस करना चाहते हैं तो आप ये वाला रखेंगे, इससे आपको बहुत ही छोटा जो है फोकस पॉइंट मिलेगा। तो गाइस इसका जो वाइट बैलेंस है उसको आपने हमेशा कैल्विन के ऊपर जो है वो यूज़ करना है। कैल्विन के ऊपर जाकर जो आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपने अपनी पिक्चर को येलो करना है तो आप जो है इसको ऊपर ले जा सकते हैं। अगर आपने इसको जो है थोड़ा सा यानी कि ब्लूश में लेके जाना है तो फिर आप इसे नीचे ला सकते हैं। यहाँ पर ग्राफ से भी आप जो है इसके कलर टोन को, इसके जो वाइट बैलेंस को सेट कर सकते हैं। इसके अलावा जेपैग की जो क्वालिटी है वो आप हमेशा लार्ज के ऊपर रखें। इसका जो मीटरिंग मोड है उसको जो आप मैट्रिक्स के ऊपर रखें। इसके अलावा जो इसका एक्टिव लाइट है उसको आप हमेशा एक्स्ट्रा हाई के ऊपर जो है वो रखें। इसके अलावा ऑप्टिकल वीआर जो है इसको आप ऑन रखें और जो है फोकस मोड जो है इसका वो आपको ए एफ एस रखना पड़ेगा सिंगल। अगर आप जो कोई स्टेज कवर करें या आप ऐसी जगह शूट करें जहाँ पर कैमरा खुद ब खुद फोकस करे तो आप जो है ए एफ ए को रख सकते हैं। अगर आप जो कोई मोशन में ऑब्जेक्ट शूट करें फिर आप ए एफ सी को जब वो चूज़ करेंगे।
गाइस निकॉन Z50 का जो सारा टेस्ट है वो हमने सत्तर दो सौ two point eight Nikon original V R lens से जो है वो सारा शूट किया है। साथ में एफ टी जी अडॉप्टर जो है वो हमने यहाँ पर यूज़ किया है सारी जो है इसके टेस्ट के अंदर। तो यहाँ पर जो हमने सनलाइट फोटो शूट के अंदर जो है पहली पिक्चर के अंदर हमने जो है इस कैमरे के ऑटो फोकस को, फेस डिटेक्शन को और जो है आई ट्रैकिंग सिस्टम को टेस्ट करने की ट्राई की है। तो गाइस यहाँ पर ऑटो फोकस बहुत ही फास्ट है, जैसे ही आप जो है, जो है इसके व्यू फाइंडर के अंदर देखते हैं तो फ़ौरन से ये जो है फेस को डिटेक्ट कर लेता है। और यहाँ पर ये जो पिक्चर निकल कर आई है आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है, कलर टोन, शार्पनेस हर चीज़ परफेक्ट निकल कर आई है। जो दूसरी फोटो हमने निकाली है इसके अंदर हमने ये टेस्ट करने की ट्राई की है कि इस कैमरे का ब्लर कैसे आता है। तो यहाँ पर जो है हमने सत्तर दो सौ से जो ब्लर जो इसका आया आप देखें काफ़ी कमाल का निकल कर आया है। यही ब्लर जो है हम इसके किट लेंस से नहीं निकाल सकते, तो यानी कि आपको कोई भी अच्छा लेंस यूज़ करना पड़ेगा अगर आपने अच्छा ब्लर एंड बुके इस कैमरे से लेना है। तो यहाँ पर आप पिक्चर देखें काफ़ी कमाल की निकल कर आई है, फुल फ्रेम जैसी पिक्चर जो है यहाँ पर महसूस हो रही है जैसे आपने किसी फुल फ्रेम कैमरे से खींची हो। तो गाइस यहाँ पर जो तीसरी पिक्चर है इसके अंदर इसकी कलर टोन और शार्पनेस को मैंने जो है वो टेस्ट करने की ट्राई की है। तो यहाँ पर भी यानी कि सनलाइट अवेलेबल है, तकरीबन यहाँ पर तीन से चार बजे का टाइम है, सर्दियों का टाइम है, इस वजह से सनलाइट थोड़ी कम है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो कलर टोन मुझे थोड़ी सी डल मिली है, लेकिन मुझे शार्पनेस काफ़ी अच्छी मिली है। तो मैं इस, इस कैमरे की कलर टोन जो है वो सनलाइट में नाइन बाई टेन मार्क्स दूंगा, उसको शार्पनेस को टेन बाई टेन मार्क्स दूंगा। गाइस यहाँ पर जो हमने नेचुरल लाइट में या लो लाइट में इस कैमरे की आईएसओ रेंज को टेस्ट करने की ट्राई की है। नेचुरल लाइट तो यहाँ पर है लेकिन लो लाइट भी है। तो गाइस यहाँ पर जो पहली पिक्चर हमारी निकल कर आई है, फुल पिक्चर हमने निकाल के जो टेस्ट करने की ट्राई की है। तो अगर आप इसको जूम करके देखते हैं इस पिक्चर को, तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट के ऊपर जो बहुत कम ग्रेन्स है, लेकिन बैकग्राउंड के ऊपर जो वो थोड़े थोड़े ग्रेन्स जो आपने को देखने को मिल रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ये कैमरा जो नेचुरल लाइट में अच्छा परफॉर्म करता है, लेकिन लो लाइट में थोड़ा यानी कि इसकी क्वालिटी जो कम हो जाती है। यहाँ पर फुल लो लाइट है और यहाँ पर हम एक पोर्ट्रेट निकाल कर भी इसको टेस्ट करते हैं अच्छे से कि आईएसओ रेंज कैसी है। तो यहाँ पर जब जैसे ही हम पोर्ट्रेट निकालते हैं, इसको जूम करके अगर देखते हैं तो यहाँ पर इसकी हाईलाइट और शेडोज़ के अंदर डिटेल जो है वो अच्छी है, लेकिन बैकग्राउंड के अंदर जो है आपको थोड़े से ग्रेन्स जो है वो देखने को मिल रहे हैं। अगर ये फुल फ्रेम बॉडी होती तो ये ग्रेन्स भी आपको देखने को ना मिलते। ये क्रॉप सेंसर है, इसी वजह से आपको हल्के हल्के ग्रेन्स जो है वो देखने को मिल रहे हैं, लेकिन फिर भी डिटेल जो है वो काफ़ी अच्छी है बैकग्राउंड में और जो है इसके हाईलाइट में, शेडोज में, बैकग्राउंड में काफ़ी अच्छी डिटेल है। ये नहीं कि आपकी डिटेल बिल्कुल ख़त्म हो गई है। इसके अलावा यहाँ पर जो हमने इस कैमरे की डेप्थ ऑफ फील्ड को, जेपीईजी क्वालिटी को टेस्ट करने की ट्राई की है। तो यहाँ पर ये जो फोटो आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमें अच्छा ब्लर जो है वो देखने को मिला है यहाँ पर। इसके अलावा जेपीईजी क्वालिटी जो है इसकी काफ़ी अच्छी है, आपको आठ नौ दस एम बी की तस्वीर जो है मिल जाती है। इसके अलावा कलर स्कीम जो है वो काफ़ी अच्छी है। आप देखिए इसके ऊपर मैं एक हल्का सा फिल्टर भी अप्लाई करता हूँ तो कलर टोन काफ़ी अच्छी जो है यहाँ पर बन जाती है और इसका वाइट बैलेंस भी काफ़ी अच्छा है जहाँ तक मैंने चेक किया है।
गाइस यहाँ पर जो हमने एक्सटर्नल फ्लैश लाइट के साथ इस कैमरे को टेस्ट करने की ट्राई की है, यहाँ पर जो हमने एक्सटर्नल लाइट जो है वो A D six hundred B M flash light और साथ में गोडॉक्स का ओक्टा बॉक्स जो है वो यहाँ पर यूज़ किया है। तो पहली पिक्चर अगर आप देखें तो फुल पिक्चर हमने खींची है। यहाँ पर जो काफ़ी अच्छी पिक्चर निकल कर आई है, क्वालिटी बहुत ही औसम निकल कर आई है। यहाँ पर आपको पता है जितने भी आपके जो है शूट्स हैं ब्रांड्स के, बड़े ब्रांड्स के जो फोटोशूट हैं वो आउटडोर में फ्लैश लाइट के साथ जो है वो शूट किए जाते हैं। तो यहाँ पर जो है अगर आप इस कैमरे की क्वालिटी देखें तो मुझे नहीं लगता कि ये जो है किसी बड़े या फुल फ्रेम कैमरे से कम क्वालिटी आपको मिल रही है। आप इससे बहुत ही अच्छे ब्रांड का फैशन शूट जो है वो यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा जो दूसरी फोटो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो इस कैमरे के लाइव मोड को जो है मैंने टेस्ट करने की ट्राई की है। लाइव व्यू मोड में ऐसी आप तस्वीर खींचते हैं जैसे कि आप मोबाइल के ऊपर लाइव पे खींच रहे होते हैं, तो जो बिगिनर्स होते हैं वो अक्सर जो है लाइव के ऊपर जो है वो खींचना पसंद करते हैं। तो आप देखें लाइव के ऊपर मैंने तस्वीर खींची है जो कि बिल्कुल शेक नहीं हुई और जो काफ़ी परफेक्ट पिक्चर निकल कर आई और हमें मिली है। तो यहाँ पर शार्पनेस, कलर टोन, हर चीज़ परफेक्ट है। तो बिगिनर्स के लिए एक बहुत ही अच्छा जो है पॉइंट है, अगर वो देखना चाहते हैं तो उनको लाइव जो है इसकी फोटोग्राफी में बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है। तो यहाँ पर जो तीसरी पिक्चर है इसके अंदर मैंने इसकी टच स्क्रीन को टेस्ट करने की ट्राई की है। तो यहाँ पर टच स्क्रीन के ऊपर जब आप हाथ लगा के फोकस करते हैं तो बहुत ही फास्ट फोकस जो हमें यहाँ पर मिलता है। तो ये भी इस कैमरे का बहुत ही प्लस पॉइंट है। तो आपको जो है आपका जो कैजुअल कैमरे की तरह अंदर से देखे फोकस करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक मोबाइल की तरह आप टच करेंगे तो आपका फोकस जो है वो हो जाएगा। ये भी एक बिगिनर्स के लिए बहुत ही जो है प्लस पॉइंट है। गाइस चलिए अब हम टेस्ट कर लेते हैं कि ये वेडिंग फोटोग्राफी में ये कैमरा कैसा जो है परफॉर्म करता है। यहाँ पर जो हमने A D six hundred B M light use की है जो कि हमने छत से बाउंस करवाई है, रिफ्लेक्ट करवाई है। तो गाइस यहाँ पर जो है आप देखें पूरी फोटो हमने खींची है स्टेज के सामने बिल्कुल। तो यहाँ पर मुझे ओवरऑल क्वालिटी जो है वो अच्छी लगी, थोड़ा कंट्रास्ट कम मिला जो कि हमने अब बाद में एडिटिंग के अंदर ज़्यादा कर लिया है। तो गाइस यहाँ पर वेडिंग फोटोग्राफी में वही कैमरा अच्छा परफॉर्म कर सकता है जिसकी जो है लो लाइट रेंज अच्छी है और जो है जिसकी कलर टोन अच्छी है। तो यहाँ पर आपको पता है वेडिंग फोटोग्राफी में हमें डिफरेंट तरह की कलर टोन्स जो वो मिलती हैं, यानी कि कोई लाइट जो है वार्म होती है, कोई कूल होती है, डिफरेंट तरह की लाइटों का मिक्सचर मिलता है। तो वहां पर जो कैमरा अच्छा परफॉर्म कर जाए तो उसे हम जो है रियल कैमरा मानते हैं। तो यहाँ पर दो फोटोज हमने खींची हैं, तो आप देखें दोनों में इस कैमरे की कलर टोन कैसी मिली है आपको। डिफरेंट तरह की लाइटिंग होने के बावजूद भी कैमरे की एक टोन जो है इवन है, बहुत ही कमाल की टोन जो है वो निकल कर आई है। और यहाँ पर हमें थोड़े थोड़े ग्रेन जो है वो देखने को मिल रहे हैं, यानी कि ज़्यादा लो लाइट में ये कैमरा अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा। गाइस चलिए अब हम टेस्ट कर लेते हैं कि ये नाइट फोटोग्राफी में ये कैमरा कैसा परफॉर्म करता है। यहाँ पर जो है हमने A D six hundred B M light use किया एक साइड से ओक्टा बॉक्स के साथ। तो आप देखें एक साइड हमारी बिल्कुल जो है परफेक्ट है, दूसरी साइड पे थोड़े से शेडोज हैं और पीछे बैकग्राउंड पे थोड़ी लाइट है। यहाँ पर जो है हमें ग्रेन्स का ही प्रॉब्लम आता है, नाइट में और कोई प्रॉब्लम आ ही नहीं सकता, सिर्फ ग्रेन्स का जो है प्रॉब्लम आता है। यहाँ पर हमने I S O काफ़ी बढ़ाया हुआ था, फिर भी हमें कम जो है वो ग्रेन देखने को मिले हैं। हालांकि ये एक क्रॉप सेंसर कैमरा है, ये एक फुल फ्रेम कैमरा नहीं है। तो यहाँ पर एक क्रॉप सेंसर कैमरे में भी यानी कि आपको इतने कम जो है वो रात को ग्रेन्स देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर तकरीबन 9 बजे का टाइम है, और लाइट कंडीशन भी काफ़ी ज़्यादा डार्क है, फिर भी आप देखें इस कैमरे ने अच्छा परफॉर्म किया है। ओवरऑल जो है मैं इससे सेटिस्फाइड हूँ। और यहाँ पर जो है इसके ऊपर मैंने वन क्लिक फिल्टर अप्लाई किया है। आज की जितनी भी फोटोज़ हैं सबके ऊपर वन क्लिक फिल्टर जो है अप्लाई किया है। अगर आप बाय करना चाहते हैं, एक क्लिक में भी कलर ग्रेडिंग करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर आप बाय कर सकते हैं। गाइस इंडोर फोटोग्राफी के अंदर जो हमने इसका ओरिजिनल किट लेंस जो है सोलह पचास उसके साथ जो है टेस्ट करने की ट्राई की है। यहाँ पर हमने जो है गुडोक्स की A D six hundred B M जो है एक साइड से और बैक से जो है T T six hundred flash light जो है वो यूज़ की है। तो यहाँ पर जो है आप देखें हमने ग्रे बैकग्राउंड यूज़ किया ताकि हम इसे रिमूव कर सकें। तो यहाँ पर आप जूम करके पिक्चर की क्वालिटी को चेक करें। यहाँ पर हमने अपर्चर बढ़ाकर जो है शूट किया ताकि हमारा पूरा ऑब्जेक्ट जो है फोकस में रहे। तो पूरा ऑब्जेक्ट जो है बिल्कुल फोकस में और हर चीज़ बिल्कुल परफेक्ट जो है हमें यहाँ पर दिख रही है। और जो हमने पहली फोटो थी वो भी हमने लाइव पे खींची है और दूसरी फोटो आप देखें ये भी हम लाइव मूड के ऊपर खींच रहे हैं। लाइव मूड के अंदर ये अक्सर जो आपसे फोटो जो है वो शेक हो जाती है बिगनर से और जो आपकी फोटो हिल जाती है, ख़राब आती है। लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो लो लाइट के अंदर भी हमने इसे यानी कि लाइव फोटोग्राफी करके देखी है स्क्रीन के अंदर देख के, तो बहुत ही परफेक्ट हमें रिजल्ट मिला है। शार्पनेस, कलर टोन, हर चीज़ परफेक्ट मिली है। तो बिगिनर्स के लिए ये एक बेस्ट कैमरा है अगर वो अपने लिए ये वाला फोटोग्राफी के लिए बाय करना चाहते हैं। तो चलिए तीसरे नंबर पर जो हम इस कैमरे के की फीचर की बात कर लेते हैं। गाइस यहाँ पर ये 20 मेगापिक्सल का क्रॉप सेंसर मिररलेस कैमरा है। गाइस यहाँ पर इसके अंदर जो है एक्सपीड सिक्स जो है वो प्रोसेसर यूज किया गया है। तो गाइस यहाँ पर आपको इस कैमरे में टच स्क्रीन मिलती है जो कि 3.2 इंचेस की है। यहाँ पर जो है ये स्क्रीन जो है रोटेट होकर जो है इस तरीके से नीचे आ जाती है, जो कि आपके व्लॉगिंग के लिए आपको बहुत ही हेल्पफुल रहती है। यहाँ पर इस कैमरे में आपको कंटिन्यूस शूटिंग स्पीड जो है वो 11 एफ मिलती है। इसके अलावा आपको जो है यहाँ पर जो है बिल्ट इन फ्लैश देखने को मिल जाता है। इसके अलावा इसके अंदर आपको जो है माइक की सपोर्ट जो है वो मिल जाती है। और यहाँ पर इस कैमरे में आपको ब्लूटूथ और जो है वाईफाई देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो है इस कैमरे के अंदर आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर मिलता है और यहाँ पर आपको सेंसर भी मिल जाता है। जैसे ही आप जो अपनी आंख को करीब लाएंगे तो इसकी एलसीडी जो है वो खुद ब खुद बंद हो जाएगी और इसका व्यू फाइंडर जो है वो चालू हो जाएगा। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो शटर है वो भी इलेक्ट्रॉनिक शटर जो है वो यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा इसका वेट जो है बहुत ही कम है, बहुत लाइट वेट कैमरा है। इसके अलावा इसकी बैटरी जो है वो 300 शॉट जो है वो ले सकती है एक बार फुल करने पे। तो चलिए चौथे नंबर पर जो हम इस कैमरे की प्राइस की बात कर लेते हैं। गाइस यहाँ पर ये जो कैमरा है अगर आप न्यू बाय करना चाहते हैं किट लेंस के साथ तो आपको ये वाला कैमरा जो है 860 डॉलर में जो है कहीं से भी मिल जाएगा। या आप ऑनलाइन बाय कर सकते हैं निकॉन की वेबसाइट से या अमेजोन से। इसके अलावा अगर आप यूज़ में बाय करना चाहते हैं तो आपको 700 डॉलर या 600 से 800 डॉलर के राउंड बोर्ड कहीं भी कंडीशन के हिसाब से आपको मिल जाएगा। जी तो गाइस आज की वीडियो आपको कैसी लगी लाजमी मुझे कमेंट में बताइएगा। और जो मैंने इस कैमरे से तस्वीरें निकाली हैं इसकी क्वालिटी को आप जो कितने मार्क्स देंगे वो भी लाजमी कमेंट में बताइएगा। आज की वीडियो के अंदर जितनी भी मैंने तस्वीरें निकाली हैं उन सबका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से जाकर उनको डाउनलोड करें, जूम करके क्वालिटी को चेक करें और एडिट करके कहीं पे भी पोस्ट करें, जिसकी फोटो मुझे अच्छी लगेगी उसको अपना वन क्लिक फिल्टर जो बिल्कुल फ्री में दूंगा। तो आज की वीडियो जो यहीं तक, अगली वीडियो तक के लिए बाय।